ये कोई पहाड़ों से निकलने वाली नदी नहीं है, बल्कि ये यमुना नदी है जो राजधानी दिल्ली में इतनी ज़्यादा दूषित हो चुकी है कि झाग साफ यहाँ पर नज़र आ रहा है। कल इस इसी पानी में और आज भी इसी पानी में जो छठ व्रतियां हैं वो नहा रही थी, लेकिन ये पानी इतना ज़्यादा गंदा और मैला और दूषित है कि यहाँ पर खड़ा होना भी दुश्वार हो रहा है, मुश्किल है। और इसमें पूरा आप दूर दूर तक के नज़ारा देखिए, मानो मानो कि बर्फ़ तैर रही हो पानी पर, लेकिन ना ये पहाड़ों का जैसा शुद्ध पानी है और ना ही ये बर्फ़ है, ये जहरीला फोम है और ये जहरीला झाग है जो अमोनिया बनने की वजह से, अमोनिया की मात्रा बढ़ने की वजह से यहाँ पर बन गया है। कुछ यहाँ पर महिलाएं हैं, छठ छठ व्रतियाँ हैं जो स्नान कर रही थी, उनसे पूछते हैं। क्या नाम है?
किरण देवी।
इतना गंदा पानी है, इतना मैला पानी है, इसमें जाके आप स्नान कर रही थी, डर नहीं लगा?
नहीं।
तो क्या कहेंगे इस पानी में जाकर के आपको मजबूरी में करना
बहता पानी है, ये बहता पानी है, छठ पूजा के लिए सही है, के लिए सही है।
छठ पूजा के लिए सही, लेकिन इतना गंदा पानी आपको नहीं लगता है कि साफ सफाई होनी चाहिए थी, शुद्ध होना?
हाँ, साफ सफाई होनी चाहिए छठ पूजा के लिए, सारे व्रती आकर के करेंगे त्यौहार।
अच्छा, आपका क्या नाम है?
रूना देवी।
इसी गंदे पानी में आप नहा करके आए हैं, खतरा इतना ज़्यादा है, आपको नहीं लगता है कि इतने सालों से दावे किए जा रहे, कोई बात हो नहीं पाई है यहाँ पर?
नहीं, वो तो वो तो मजबूरी है लोगों को, इसलिए तो आए हैं नहाने के लिए।
लोगों की मजबूरी है ये।
आपका क्या नाम है?
मनोरमा देवी।
इतने सालों से आप लोग यहाँ पे छठ मना रहे हैं, साफ होती दिखी कभी इतने सालों में यमुना?
होता था।
होता था साफ।
हाँ।
होता था पर इस बार नहीं किए, मजबूरी है, इस बार नहीं किए, क्या करें, छठ पूजा है तो करना तो जरूरी है। ये बहता पानी है, ऐसे तो हम घर पर कर लेते, पर बहता पानी में शुद्ध शुद्ध होती है। हम लोग का मजबूरी है, आना जरूरी है।
ठीक है, और भी लोग इनसे बात करते। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रंजीत गुप्ता है।
ये कैसे ये जो पानी की दशा देख रहे हैं आप, यमुना मैली होती हुई, उसमें पवित्र होने के लिए महिलाएं जा रही हैं, पवित्र होंगी या खतरा बढ़ाएंगी बीमारियों?
सबसे पहली बात तो ये गवर्नमेंट की नाकामी है, ठीक है, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट चंदे से बनी हुई है। वो अगर पहले अनाउंस कर देते कि हमारे पास फंड नहीं है तो पब्लिकों से चंदा ले लेते, कम से कम ये सफाई तो करवा देते, क्योंकि हम खुद ही चंदा देने वाले हैं। एक सौ एक रुपये हमने भी दिए हैं केजरीवाल के गवर्नमेंट को। अब ये नाकामी किसको दिखाया जाता? पर्व मनाना हमारी मजबूरी है, क्योंकि बहता नदी में पर्व होता है। पिछले साल चलो कोरोना का काल था तो इस वजह से जो है घर में मना लिए, हर साल थोड़ी मना सकते हैं।
वो भी घर में मनाने के बाद भी पुलिस परेशान कर रखा था।
घर में भी तो मनाने पुलिस वाले पिछले बार नहीं दिए थे, फिर भी हम लोग छत पर किए थे। हम लोग का मजबूरी है, इसीलिए तो यह बहता पानी है, ये शुद्ध होती है, जैसा भी हो शुद्ध होती है, तब यहाँ पर छठ पूजा
दूसरा कोई नदी।
शुद्ध हो या अशुद्ध, आपको तो पूजा यहीं करनी है।
पूजा तो यही करना है।
हम्म।
क्योंकि ये एक एक रूम है, अब एक एक रूम है तो उस रूम में हम खाना बनाएं कि उसमें सो बैठे सामान रखें आकि मैं पूजा करें, तो पूजा तो मैं हियाँ करेंगे, हियाँ शुद्ध होगा। कितनों गंदा पानी है लेकिन हमारे लिए शुद्ध पानी है।
जी बिल्कुल, और इनका कहना है कि जितना भी गंदा पानी है इनके लिए शुद्ध पानी है। हालांकि ये शुद्ध पानी नहीं है, ये बीमारियों को न्योता देने वाला पानी ज़रूर है। और यहाँ पर इतने गंदे पानी में ये छठ व्रतियाँ जो है स्नान करने के लिए मजबूर हैं क्योंकि उनके पास और कोई चारा नहीं है। लेकिन पिछले इतने सालों में ये जो यमुना का नदी है उसको बड़े-बड़े दावे ज़रूर किए गए हैं साफ करने के लिए, लेकिन हालत अभी भी जैसी की तैसी है। हर साल की यही कहानी है और हर साल यही मुद्दा उठता है और इसकी सबसे ज़्यादा मार जो है वो आम जनता को दिल्ली एनसीआर की पड़ती है, चाहे वायु प्रदूषण हो, चाहे, चाहे ये जल प्रदूषण हो, इस सब से जूझना पड़ रहा है दिल्ली एनसीआर के लोगों को। जहरीली हवा के साथ साथ जहरीला पानी भी वो पीने के लिए मजबूर है। कैमरा पर्सन अजय तिवारी के साथ इला काजमी, ABP news, Delhi.
ABP news आपको रखे आगे।